गदर के बारे में बात करते हैं। अब देखो क्या है, आप लोगों के सामने है रिकॉर्ड, अगर आपको तोड़ना है तो ये देखो सीधी बात है, मूवी ऑलरेडी ब्लॉकबस्टर हो चुकी है, ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर, एंड इसने हिस्ट्री क्रिएट की है। ये दो नंबर पे हिंदी में एट प्रेजेंट है, दो नंबर पे। देखो भाई किसका क्या फेक कलेक्शन है, किसका रियल है, वो वो गया बाहर में वो चीज़। बात तो यही है ना कि डे पा, पा अभी टॉप पर वो पठान है है हिंदी में नेट कलेक्शन में आप कितना भी रियल बोलो, फेक कलेक्शन बोलो, जो बोलना है बोलो, लेकिन टॉप पर अकॉर्डिंग टू जो एक लिस्ट रहती है उसमें तो है ना। अब ये इशू नहीं चाहिए कि भाई नहीं आ, उस टाइम पे वो सिंगल रिलीज़ थी, ये तो डबल रिलीज़ थी, उस टाइम पे स्क्रीन ज़्यादा थे। देखो भाई रिकॉर्ड होते टाइम ये नहीं देखा जाता है कि कितने स्क्रीन पे होती तो ये होता, वो होती तो ये होता। काल कल्पना की दुनिया में रह के कोई फ़ायदा नहीं है, सीधी बात है। रिकॉर्ड मौका आपको है, चौदह दिनों में अगर 420 करोड़ आपकी मूवी गई है नेट कलेक्शन में, तो अगले 110 करोड़ आपको अगर आप करने हैं तो आप अगर 110 भी करते हो ना, 530 भी, तो भी हिंदी में हाईएस्ट ग्रॉसर बनने वाली है। आप वो मत सोचो तमिल तेलुगु और हिंदी पठान का कितना था 540, आपको क्या है 530 वाला ही टारगेट रखना है, 545 नहीं रखना है, 526 वाला रखना है। तो क्या अगले 106 करोड़ आप अगले 14 दिनों में नहीं कर सकते? अगर पहले 14 दिन में अगर आपका आता है कलेक्शन लगभग एक 420 करोड़, तो अगले 14 दिनों में क्या 110 करोड़ नहीं आ सकता है? अगर आता है तो आपने रिकॉर्ड तोड़ लिया, आप टॉप पे हिंदी हाईएस्ट ग्रॉसर मूवी ये बन सकती है। पर उसके लिए अब अगले दो वीक पब्लिक को इस मूवी के पीछे भागना पड़ेगा, तब जाके होगा, सीधी बात है। अब सिक्सटीन डे की बात करो तो जो देखो पंद्रहवें दिन का जो मेरे पास जो अपडेट है आगे पंद्रहवें दिन कितना हो सकता है, आ, तो मैं आपको एक अंदाज़ा दे देता हूँ, सेवन से लेके आठ करोड़ हो सकती है, यानी कि फोर ट्वेंटी एट करोड़ पे मूवी जाएगी। सोलहवें दिन की बात करूँ तो मैं ये पकड़ के चल रहा हूँ कि वॉकिंग ऑडियंस सिंगल स्क्रीन पे तगड़ा जाएगी, दस करोड़ कहीं नहीं गया क्योंकि सैटरडे फोर थर्टी सिक्स करोड़। तो यहाँ पे अगर सोलह दिन में फोर थर्टी सिक्स करोड़ जा रही तो आपकी गाड़ी एकदम सही पटरी पे है। लेकिन ये कंसिस्टेंसी आपको अगले दस दिन दिखानी पड़ेगी, दस से बारह दिन आपके नाम रिकॉर्ड हो जाएगा, ये गारंटी है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, पूरा डिटेल समझाया है, शेयर कीजिए वीडियो को।